हेलो लर्नर्स, तो आज हम बात करेंगे इक्विटी ट्रेडिंग कोर्स के बारे में। इक्विटी ट्रेडिंग कोर्स समझेंगे हमारी इस वीडियो में कि ICFM ने इक्विटी ट्रेडिंग कोर्स की क्यों डेवलप करा और इस कोर्स को करने से लर्नर्स के क्या बेनिफिट हो सकते हैं। तो चलिए हमारे शुरू करते हैं इस वीडियो में। अब इक्विटी ट्रेडिंग कोर्स अगर हम इसके वर्ड्स पे जाएं तो हमारा ये कोर्स बात करेगा बेसिक इक्विटी ट्रेडिंग के बारे में। क्या होता है, लर्नर्स और इन्वेस्टर्स कुछ एडवांस चीज़ें पढ़ लेते हैं, मान लीजिए टेक्निकल एनालिसिस के कुछ इंडिकेटर्स हो गए या फंडामेंटल एनालिसिस के कुछ भारी भरकम वर्ड्स हो गए, पर जब बात करें एक बेसिक प्रोग्राम की कि किस तरह से सिक्योरिटीज़ मार्केट वर्क करती हैं, क्या सिक्योरिटीज़ मार्केट के सेगमेंट्स होते हैं, क्या सिक्योरिटीज़ मार्केट में पार्टिसिपेंट्स होते हैं, IPOs क्या होते हैं, IPOs में कैसे अप्लाई किया जाता है, या बाय और सेल ऑर्डर्स किस तरह से लगाए जाते हैं, या स्टॉक सिलेक्शंस का क्राइटेरिया क्या होता है। तो जनरली देखा गया है कि लर्नर्स को उस बेसिक प्रोग्राम सीखने में बड़ी डिफिकल्टी आती है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए ICFM की टीम ने, ICFM के ट्रेडर्स ने डेवलप किया है एक बेसिक इक्विटी प्रोग्राम, जिस प्रोग्राम को जानने के बाद लर्नर्स इन बेसिक सवालों के जवाब जान पाएं। जैसे मान लीजिए कुछ बेसिक इक्विटी प्रोग्राम की कुछ टर्म्स हो गई, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स होती हैं, कुछ बाजार के कुछ टर्म्स होती हैं जो कि खाली बाजार के खिलाड़ियों को ही पता होती हैं। ये जानना हमारे इक्विटी ट्रेडर्स लर्नर्स के लिए बहुत ज़रूरी बन जाता है। क्या IPO होता है, किस तरह से IPO में अप्लाई करते हैं, कुछ NSE की वेबसाइट्स होती हैं, NSE की वेबसाइट से हम किस तरह से बेसिक डेटा निकाल पाते हैं, किस तरह से हम उन स्टॉक्स को सेलेक्ट कर पाते हैं, या किस तरह से हम एक अपना खुद का एक स्क्रीनर बना पाते हैं, यही जानेंगे हमारे इस बेसिक इक्विटी प्रोग्राम में। और उम्मीद करेंगे कि इस बेसिक इक्विटी प्रोग्राम के बाद हम आपके लिए एक बेसिक फाउंडेशन तैयार कर पाएँ आगे आने वाले कुछ एडवांस प्रोग्राम्स के लिए, और जिन एडवांस प्रोग्राम को समझने के लिए हमारे लर्नर्स को किसी भी तरह की कोई डिफिकल्टी का सामना ना करना पड़े। Thank you.